दोस्तों आज की वीडियो में बात करते हैं वेद दुनिया के पर्थम धर्मग्रंत है इसी के आधार पर दुनिया के अन्य मजवबों की उत्पती हुई जिनोंने वेदों के ज्यान को अपने अपने तरीके से बिन बिन भासा में परचारित किया वेद इस्वर द्वारा समादान है वेदों में ब्रह्मदेवता ब्रह्मांड जोतीस गनीत रसायन औसदी प्रकरती खगोल भोगोल धर्मिक नियम एतिहास रीति रिवाज आधि लगभग सभी विशयों से सम्मंदित ज्यान भरा पड़ा है सत्पत ब्रह्मन के स्लोक के अनुसार अगनी वायू जाता है एक क्रंत के हनुसार ब्रह्मा जी के चारों मुख से वेदों की उत्पती हुई वेद सबसे प्राचींतम पुस्तक है इसलिए किसी ब्यक्ति या इस्थान का नाम वेदों पर से रखा जाना स्वाभाविक है जैसे आज भी रामयन महा भारत इत्यादी में आये सब् मनुष्यों और इस्थान आधिका नामकरण किया जाता है वेद मानव सभ्यता के लगबग सबसे पुराने लिखित दस्तावेज हैं वेदों की 28,000 पांडुलिपियां बारत में पुने के बंडार कर औरेंटल लिसर्च इस्टिटूट में रखी हुई है इनमें से रिगवे वेद की 1800 से 500 इस्विपूर की 30 पांडुलिपियों को संस्कृतिक धरोहरों की सूची में सामिल किया है उलेखनी है कि यूनिस्को की 158 सूची में भारत की महत्वपून पांडुलिपियों की सूची 38 है तो अब बात करेंगे वेदों के उपवेद के बारे में जिगवेद क का गंधर वेद और अथरवेद का सापत्य वेद यह करमसोचा वेदों के उपवेद बतलाए गए हैं वेद के की विभार्त चार हैं लिगवेद यजुर्वेद सामवेद और अथरवेद रिग रिष इस्थिति यजु रुपांत्रण साम गतिसील और अथर्व लबजड रिक को धर्म यजु को मोक्ष साम को काम अथर्व को अर्थ भी कहा जाता है इनी के आधर पर धर्मसास्त्र अर्थ सास्त्र काम सास्त्र और मुक्ष सास्त्र की रचना हुई है